Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि राधा अष्टमी का पर्व कब मनाया जाएगा, इसके शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में। ऐसी मान्यता है कि राधा अष्टमी का व्रत किए बिना जन्माष्टमी की पूजा का पूरा फल नहीं मिल पाता है। इसके अलावा इस व्रत को करने से जीवन में प्रेम, सुख, समृद्धि और शांति का वास होता है। साथ ही इस दिन राधा कृष्ण की पूजा करने से दाम्पत्य जीवन भी सुखमय होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को राधा अष्टमी का पर्व मनाया जाता है, जो 3 सितंबर शनिवार को पड़ रही है। तो आइए बात करते हैं राधा अष्टमी के शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में। राधा अष्टमी तिथि का प्रारंभ शनिवार 3 सितंबर को दोपहर बारह बजकर पच्चीस बजे से हो जाएगा, जो रविवार 4 सितंबर की सुबह दस बजकर चालीस बजे तक बना रहेगा। लेकिन वहीं कुछ लोग उदया तिथि के अनुसार इस पर्व को 4 सितंबर को भी मनाएंगे। अब बात करते हैं राधा अष्टमी पूजा विधि के बारे में। राधा अष्टमी के दिन सूर्योदय से पूर्व स्नान आदि करने के बाद देवी की पूजा कर उनका उनके व्रत करने का आप संकल्प लें। इसके बाद पूजा स्थल को गंगाजल छिड़क कर उसे स्वच्छ कर लें। अब यहाँ पर एक चौकी रखकर उस पर लाल या फिर पीले रंग का वस्त्र बिछा दें। इस स्थान पर राधा कृष्ण की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद राधा रानी को पंचामृत से स्नान कराएं। उन्हें वस्त्र और आभूषण पहनाकर उनका श्रृंगार करें। इसके बाद भगवान को फल, फूल और मिष्ठान अर्पित करें। पूजा करते समय राधा कृष्ण के मंत्रों का जप करें। पूजा करने के बाद राधा रानी के जन्म की कथा का पाठ अवश्य करें। अंत में राधा कृष्ण की आरती करें और उन्हें प्रणाम करें। तो यह थी राधा अष्टमी की पूजा विधि। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारा channel Gyan Mantra home remedies like, subscribe और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।